Hello friends, knowledge center for you में आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो में हम लोग जीके के मोस्ट इंपॉर्टेंट 25 क्वेश्चंस कवर करने जा रहे हैं और ये जो क्वेश्चंस है फ्रेंड्स काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके रेलवेज और अन्य कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए, क्योंकि जो रिपीटेड हुए हुए क्वेश्चंस थे वही क्वेश्चंस मैं आपके लिए इस वीडियो में लेकर आया हूँ। तो आप इस वीडियो को ज़रूर पूरा देखिए। और देखिए ये जो वीडियो है तो ये आपके लिए एक टेस्ट के रूप में होगा, तो अगर आपको इन क्वेश्चंस के आंसर आते होंगे तो आप लोग भी इन क्वेश्चंस के आंसर देते चलिए, क्योंकि आपको हर क्वेश्चन के लिए पाँच सेकंड का समय दिया जाएगा। तो उन पाँच सेकंडों में आप लोग जवाब दीजिए फ्रेंड्स, और वीडियो के एंड में आप काउंट कर कर ज़रूर बताइए कि आपने उन 25 क्वेश्चन में से कितने क्वेश्चंस के आंसर सही किए थे। और देखिए फ्रेंड्स, अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को भी आप ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस तरीके के नए नए वीडियो हम लोग डेली इस चैनल पर अपडेट करते रहते हैं, जो कि आपके कॉम्पिटेटिव एग्जाम के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो और देखते हैं फर्स्ट क्वेश्चन। किस पड़ोसी देश के साथ भारत की सीमा सर्वाधिक है? देखिए इस क्वेश्चन का आंसर होगा ऑप्शन सी बांग्लादेश। तो बांग्लादेश के साथ भारत की सीमा सर्वाधिक है और ये बांग्लादेश के साथ सीमा है चार हज़ार छियानवे किलोमीटर की। ऑप्शन ए में देखिए पाकिस्तान है, तो पाकिस्तान के साथ भारत की सीमा है तीन हज़ार तीन सौ तेईस किलोमीटर की। अभी अगला प्रश्न देखिए, दंतमंजन तथा दवा बनाने में किस यौगिक का उपयोग किया जाता है? तो इस क्वेश्चन का आंसर होगा ऑप्शन बी, दंतमंजन तथा दवा बनाने के लिए मैग्नीशियम कार्बोनेट का इस्तेमाल किया जाता है। अगला प्रश्न देखिए, आरडीएक्स को जर्मनी में किस नाम से जाना जाता है? तो ये जो आरडीएक्स है, आरडीएक्स का फुल फॉर्म होता है रिसर्च एंड डेवलप एक्सप्लोजिव, तो इसे जर्मनी में हेक्सोजन नाम से जाना जाता है। तो आपका ऑप्शन सी राइट आंसर होगा। और ऑप्शन ए में देखिए साइक्लोनाइट है, तो आरडीएक्स को यूएसए में साइक्लोनाइट नाम से जाना जाता है। और ऑप्शन बी में जो टी फोर है, तो आरडीएक्स को इटली में टी फोर नाम से जाना जाता है। तो आरडीएक्स को यूएसए, इटली और जर्मनी में किस नाम से जाना जाता है? तो आपको ये तीनों भी नाम पता होने चाहिए, एग्जामों में कहीं से भी क्वेश्चन बन सकता है। अगला क्वेश्चन देखिए अभी, पूर्वी रेलवे का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो जो पूर्वी रेलवे है तो पूर्वी रेलवे का मुख्यालय है कोलकाता में। ऑप्शन डी आपका राइट आंसर होगा। ऑप्शन ए में जो भुवनेश्वर है तो ये पूर्वी तटीय रेलवे का मुख्यालय है भुवनेश्वर में। ऑप्शन बी में जो हाजीपुर है तो पूर्व मध्य रेलवे का मुख्यालय हाजीपुर में है। और ऑप्शन सी में जो सिकंदराबाद है तो दक्षिण मध्य रेलवे का मुख्यालय ये सिकंदराबाद में है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए अभी, भारत सरकार ने किस वर्ष चौदह बड़े व्यावसायिक बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया?
देखिए, भारत सरकार ने उन्नीस सौ उनहत्तर में 14 बड़े व्यावसायिक बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया था, तो ऑप्शन डी आपका राइट आंसर होगा। ऑप्शन ए में जो उन्नीस सौ उनचास है ना फ्रेंड्स, तो रिजर्व बैंक का राष्ट्रीयकरण ये उन्नीस सौ उनचास में किया गया था और ये जो भारतीय बैंक का जो अधिनियम था तो उसे भी पारित उन्नीस सौ उनचास में ही किया गया था। ऑप्शन बी में जो 1935 है, तो 1935 में 1 अप्रैल के दिन रिजर्व बैंक की स्थापना की गई थी। ऑप्शन सी में जो 1955 है ना फ्रेंड्स, तो इंपीरियल बैंक का राष्ट्रीयकरण यह 1955 में हुआ था और इंपीरियल जो बैंक था तो उसका नाम बदलकर 1955 में भारतीय स्टेट बैंक रखा गया था। अगला क्वेश्चन देखिए, मिस यूनिवर्स का खिताब जीतने वाली दूसरी भारतीय कौन है? देखिए, इस क्वेश्चन का आंसर होगा option A Lara Dutta. Lara Dutta Sushmita Sen के बाद मिस यूनिवर्स का खिताब जीतने वाली भारत की दूसरी महिला बनी और इन्होंने मिस यूनिवर्स का खिताब जीता था सन 2000 में। ऑप्शन सी और ऑप्शन डी में जो रीता फारिया और ऐश्वर्या राय है तो इन्होंने मिस वर्ल्ड का खिताब जीता था। पहला मिस वर्ल्ड का खिताब जीता था रीता फारिया ने उन्नीस सौ छियासठ में, तो दूसरा मिस वर्ल्ड का खिताब जीता था ऐश्वर्या राय ने उन्नीस सौ चौरानवे में। अगला क्वेश्चन देखिए, कुम्मी किस राज्य का लोक नृत्य है? कुम्मी लोक नृत्य है तो ये आंध्र प्रदेश राज्य का लोक नृत्य है, तो ऑप्शन सी आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, पद्मावत किताब किसने लिखी थी? ये जो पद्मावत किताब है तो ये लिखी गई थी मलिक मोहम्मद जायसी द्वारा। ऑप्शन बी आपका राइट आंसर होगा। और ये जो पद्मावत किताब है इसे लिखा गया था 1540 ईस्वी सन में और इस किताब में चित्तौड़ पर आक्रमण के बारे में लिखा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, महाराष्ट्र के राज्यपाल भगत सिंह कोश्यारी हाल ही में और अन्य किस राज्य के राज्यपाल नियुक्त किए गए हैं? देखिए, भगत सिंह कोश्यारी ये महाराष्ट्र के राज्यपाल तो है ही और साथ ही साथ अभी इन्हें गोवा के राज्यपाल के तौर पर नियुक्त किया गया है, तो आपका ऑप्शन सी राइट आंसर होगा। और गोवा के पहले राज्यपाल थे सत्यपाल मलिक, परंतु उनको अभी मेघालय के राज्यपाल नियुक्त किया गया है। अगला प्रश्न देखिए, सामान्य वयस्क मनुष्य के हृदय का भार कितना होता है? देखिए, सामान्य वयस्क मनुष्य के हृदय का भार होता है 300 ग्राम। ऑप्शन डी राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए, अल्काइन का रासायनिक सूत्र क्या है?
तो जो अल्काइन होता है तो अल्काइन का रासायनिक सूत्र है C N H two N minus two. Option A में देखिए C N H two N plus two है तो ये अल्केन का रासायनिक सूत्र है। ऑप्शन बी में देखिए C N H two N है तो ये अल्कीन का रासायनिक सूत्र है। अगला प्रश्न देखिए अभी, संविधान सभा के प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? देखिए संविधान सभा की जो प्रारूप समिति थी तो काफी महत्वपूर्ण समिति थी और इस प्रारूप समिति यानी कि ड्राफ्टिंग कमेटी के अध्यक्ष थे doctor Bhimrao Ambedkar. Option B right answer होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, आगरा शहर किस नदी के तट पर बसा है? देखिए आगरा शहर ये यमुना नदी के तट पर बसा है। ऑप्शन डी राइट आंसर होगा। ऑप्शन ए में जो गंगा है तो हरिद्वार ये गंगा नदी के तट पर बसा हुआ है। ऑप्शन बी में देखिए सरयू है तो अयोध्या ये सरयू नदी के तट पर बसा हुआ है। ऑप्शन सी में जो ताप्ती है तो सूरत ये ताप्ती नदी के तट पर बसा हुआ है। अगला प्रश्न देखिए, भारत में बॉक्साइट का उत्पादन सबसे अधिक किस राज्य में होता है? देखिए भारत में बॉक्साइट का सर्वाधिक उत्पादन ये ओडिशा राज्य में होता है। बयालीस प्रतिशत बॉक्साइट का उत्पादन ये अकेले ओडिशा राज्य में होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सूर्य के दूरी के अनुसार यह सबसे दूर स्थित ग्रह है। देखिए सूर्य के दूरी के अनुसार वरुण यानी कि नेपच्यून ये ग्रह सबसे दूर स्थित है, तो ऑप्शन डी आपका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, कांग्रेस के किस एकमात्र अधिवेशन की अध्यक्षता महात्मा गांधी ने की थी? देखिए कांग्रेस की एकमात्र अधिवेशन की अध्यक्षता महात्मा गांधी ने की थी और वो अधिवेशन था बेलगांव अधिवेशन। ऑप्शन बी आपका राइट आंसर होगा। और ये जो बेलगांव अधिवेशन था तो ये हुआ था 1924 में। ऑप्शन सी में देखिए लाहौर का अधिवेशन है, तो लाहौर का अधिवेशन ये हुआ था उन्नीस सौ उनतीस में और इसमें जवाहरलाल नेहरू द्वारा पूर्ण स्वराज की मांग की गई थी, इसीलिए ये इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन देखिए, भारत की पहली पंचवार्षिक योजना किस वर्ष प्रारंभ हुई? तो भारत की पहली पंचवार्षिक योजना ये उन्नीस सौ इक्यावन में प्रारंभ हुई थी और उन्नीस सौ इक्यावन से उन्नीस सौ छप्पन तक ये पंचवार्षिक योजना चली थी। और इस पहली पंचवार्षिक योजना में जीडीपी का वार्षिक लक्ष्य रखा गया था 2.1 प्रतिशत और इसमें उपलब्धि हुई थी 3.7 प्रतिशत की। अगला प्रश्न देखिए, ग्राम पंचायतों के संगठन के बारे में किस अनुच्छेद में बताया गया है?
देखिए, ग्राम पंचायतों के संगठन के बारे में अनुच्छेद 40 में बताया गया है, तो ऑप्शन ए आपका राइट आंसर होगा। अगला प्रश्न देखिए, परम शून्य ताप को केल्विन पैमाने पर लिखा जाता है। देखिए, परम शून्य ताप को केल्विन पैमाने पर जीरो केल्विन लिखा जाता है, तो ऑप्शन सी आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, पारे का न्यूनतम हिमांक कितना होता है? जो पारा होता है तो पारे का न्यूनतम हिमांक होता है माइनस थर्टी नाइन डिग्री सेल्सियस, तो ऑप्शन बी आपका राइट आंसर होगा। और ऑप्शन ए में देखिए माइनस एक सौ पंद्रह डिग्री सेल्सियस है, तो यह होता है अल्कोहल का फ्रीजिंग पॉइंट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारतीय संविधान में राज्यपाल पद का प्रावधान किस देश के संविधान से लिया गया है? तो जो भारतीय संविधान में राज्यपाल पद का जो प्रावधान है तो वो हमने लिया है कनाडा के संविधान से, तो ऑप्शन ए राइट आंसर होगा। ऑप्शन बी में जर्मनी है, तो जर्मनी के संविधान से हमने आपातकाल का प्रावधान लिया है। ऑप्शन सी में फ्रांस है, तो फ्रांस के संविधान से हमने स्वतंत्रता, समता और बंधुता ये शब्द लिए हैं। और ऑप्शन डी में जो ब्रिटेन है, तो ब्रिटेन के संविधान से हमने संसदीय शासन व्यवस्था ली है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, विश्व में सर्वाधिक कॉफी उत्पादक देश कौन सा है? तो विश्व में सर्वाधिक कॉफी उत्पादक देश है Brazil. Option C right answer होगा। अगला प्रश्न देखिए, हाल ही में दादा साहेब फाल्के इंटरनेशनल अवार्ड्स 2020 में बेस्ट एक्टर का अवार्ड किसने जीता? तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स ये। अभी जो हाल ही में 2020 के जो दादा साहेब फाल्के इंटरनेशनल अवार्ड्स हुए थे तो उसमें बेस्ट एक्टर का अवार्ड जीता है ऋतिक रोशन ने। ऑप्शन ए राइट आंसर होगा। और ऋतिक रोशन को ये बेस्ट एक्टर का अवार्ड उनकी फिल्म सुपर थर्टी के लिए दिया गया है। अगला प्रश्न देखिए, सिक्किम राज्य के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? देखिए, सिक्किम राज्य के ब्रांड एम्बेसडर है A R Rahman. Option B आपका राइट आंसर होगा। अगला प्रश्न देखिए, अतुल्य भारत के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? तो अतुल्य भारत के ब्रांड एम्बेसडर है Narendra Modi ji. Option C right answer होगा। और देखिए फ्रेंड्स, ये था हमारे वीडियो का आज का आखिरी क्वेश्चन। तो इस वीडियो में हमने जो 25 क्वेश्चंस कवर किए तो सारे के सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थे। तो आपने इन 25 क्वेश्चन में से कितने क्वेश्चंस के आंसर सही किए वो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। और अगर आपको आज का ये वीडियो पसंद आए तो इस चैनल को आप सब्सक्राइब कीजिए, इस वीडियो को लाइक और अपने फ्रेंड्स को शेयर करना ना भूलिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।